घर में slinky होने के बावजूद ये वाली trick नहीं सीखे तो क्या ही मज़े लिए यार बिलकुल भाई इन tricks को सीखने में काफी मज़ा आता है यार तो चलो अपने अपने slinky उठाओ और रेडी हो जाओ कि आज हम काफी सारी advanced trick सीखने वाले हैं तो चलो सबसे पहली वाली trick सीखते हैं जिसका नाम है basic bounce जो कुछ इस तरीके की दिखती है ये trick simple तो है मगर दीरे दीरे ये tricks का level बढ़ता ही जाएगा तो इस trick को सीखने के लिए सबसे पहले हमें slinky को left hand पर रखते हुए right hand की मदद से 3-4 loop tightly hold कर लेना होगा इसके बाद हमें slinky को right hand की मदद से सामने की तरफ throw कर देना होगा कुछ इस तरीके से अब इतना करने के बाद हमें slinky को फिर से right hand की मदद से ही bounce back कराना होता है अब right hand की मदद से हमें slinky को वापस bounce back कराने के लिए हमें कुछ इस तरीके से motion करना होगा अब सबसे ज्यादा important बात है कि किसी भी slinky tricks को बिलकुल भी हड़बडी में practice मत करना नहीं तो ये slinky उलज सकती है सबसे पहले तो आपको इसको step by step रूपते हुए practice करना होगा practice करते समय आपको काफी सारी दिक्कते आ सकती है problems आ सकती है जैसे वापस लेते समय स्लिंक की properly हाथ पर लेंड नहीं होता अब हम जैसे ही इस वाले पार्ट को smoothly perform कर पाएंगे इसके बाद हमें try करना होगा कि इन दो में steps को एक ही बारी में perform कर सके और आप मेरे साथ इसको practice करोगे easy है यार जाद़ समय नहीं लगता इसको सीखने के लिए actually मैं यार इस trick को सीखना काफी जाद़ easy था सिर्फ 15-20 मिनट की practice से ही मैं इस वाले trick को सीख गया तो अब finally हम बढ़ते है second trick की तरफ जिसका नाम है ground bounce है ना cool trick तो चलो इसकी practice शुरू करते है basically इस trick में slinky कुछ ज़्यादा ही stretch हो जाती है जिसकी वज़े से हम इस slinky को control करने में काफी ज़्यादा problem आती है और कोई बात नहीं है practice से सब ठीक हो जाता है इस बार हम slinky को direct ground पर bounce back कराने वाले है slinky को ground पर throw करना तो आसान है बट slinky को bounce back करा के वापस हाथ में लाना वो बहुँन difficult task है भाई पर मैं भाई इस चीज के एक गंटे से भी ज़्यादा practice किया तब जाकर मुझे bounce back कराना थोड़ा मुड़ा आया अब मुझे सिर्फ bounce back वाले चीज को सीखने में आदे गंटे से भी उपर का समय लग गया अब भाई मैं इस वाली ट्रिक की आदे गंटे और practice करने के बाद इस ट्रिक को काफी ज़ादा smoothly perform कर पा रहा था specially इस वाली ट्रिक की practice करते समय आपको ऐसा लगे गया कि मैं स्लिंके को कुछ अच्छे से ही handle कर पा रहा हूँ और practice करते करते आप स्लिंके के उपर control करना अच्छे से सीख जाओगे और ground bounce वाली ट्रिक को सीखने की सबसे अच्छी बात यह है कि हम इससे ये वाली ट्रिक को आराम से perform कर सकते हैं तो चलो इस ट्रिक को आप मैं ट्राइ करके देखता हूँ ओफ ओफ परफेक्ट परफेक्ट हाँ यार यह पैर वाली ट्रिक तो एक्छुली में वर्क करती है फाइनली भाई यह वाली ट्रिक हो चुकी है complete तो अब हम बढ़ते हैं थर्ड ट्रिक की तरफ जिसका नाम है spider man bounce और यह वाली ट्रिक कुछ इस तरीके की दिखती है तो basically इस ट्रिक में हमें slinky को किसी दूर रखे हुए surface या फिर cheese पर bounce back कराना होता है जिसमें हमें timing और coordination पर काफी ध्यान देना पड़ता है और अगर हम इस वाली ट्रिक को सीख गा तो हम इस तरीके की cool cool चीजों को perform कर सकते हैं इस ट्रिक के लिए भी हमें starting position same पिछले वाले tricks के से ऐसी रखनी होगी पर इस बार हम इस slinky को किसी ground पर या pass रखे हुए table पर bounce back नहीं कराएंगे हम इस slinky को कुछ इतने दूरी की surface पर bounce back कराना होगा तो चलो इसकी practice शूरू करते हैं मुझे ऐसा लगता है कि आपको इसकी practice करने में काफी दिक्कत नहीं आने चाहिए तो सबसे पहले हम surface के काफी close आकर practice करेंगे फिर हमें धीरे-धीरे distance बढ़ाते हुए practice करते जाना होगा अब हम थोड़ी सी दूरी बढ़ाते है अब जैसा ही मैंने surface से थोड़ा सा distance बढ़ाया मुझे practice करते समय पता चला कि mess linking को properly catch नहीं ले पा रहा हूँ अब हम surface से थोड़ी और distance बढ़ा कर practice करेंगे देखो यार शुरू में हर step को सीखने के लिए दिक्कत तो होती है पर आपको भी पता है कि practice के साथ हम इसको ठीक कर सकते है perfect अब हम थोड़े से उचे level पर दूर रहकर practice करके देखते है पता नहीं यार हर नए step को सीखने में हमेशा दिक्कत है क्यों आती है perfect यार spider man bounce trick को सीखना उतना easy तो नहीं था बट मुझे इसको सीखने के लिए पूरा एक दिन लग गया और इस वाली trick को सीखने का main फायदा ये है कि हम किसी के भी हाथ पर या सीर पर bounce back करा सकते है और ये चीज काफी funny लगती है perfect तो भाई हमने अभी तक 3 लेवल की bounce वाली trick सीख ली है अब चलो मेरे साथ तो पढ़ते हम fourth trick की तरफ जिसका नाम है the escalator और ये वाली trick आप सभी लोगों ने तो almost देखी ही होगी और जैसी जैसे हम वीडियो में आगे बढ़ते जा रहे है tricks का level भी advance होता जा रहे है तो इस वज़े से आप like तो करी सकते हो तो इस वाली trick को सीखने के लिए सबसे पहले हमें right hand की मदश से कुछ loops को पकड़ कर सामने की तरफ जटका देना होगा इसमें हमें slinky को बिल्कुल little pressure से throw करना होगा अब इस trick में slinky को throw करने का motion कुछ ऐसा होगा अब throw करते समय हमें ये ध्यान देना होगा कि throwing hand हलका सल नीचे प्लेस होना चाहिए और उसके बाद वाला उससे नीचे रहना चाहिए तभी CD वाली situation create होती है और ये वाली trick स्मूधली परफॉर्म हो सकती है अब चलो इस trick की practice करते हैं और देखते इस trick को सीखने में कितना समय लगता है इस trick का challenging part ये है कि escalator का next step अपना हाती होता है जिसके लिए हमें अपनी speed को बढ़ाते हुए practice करना होगा ताकि ये वाली trick work कर सके ये trick never ending है इसका मतलब जब तक इस trick को perform करते रहोगे तब तक ये trick चलती रहेगी practice करते समय मुझे ये पता चला कि हम जितने ज़्यादा slow practice करेंगे उतना अच्छा है क्योंकि हमें इसका अंदाजा हो जाता है कि अगला step इस point पर रखना होगा और इस तरीके से practice करने में भाई मुझे काफी जल्दी improvement नजर आई देखो इसको सीखने के लिए हमें थोड़ा समय तो लगेगा बस आपको irritate नहीं होना है और यही सोचकर मैं इसकी practice करने लगा और फिर हम जैसे जैसे इसमें अच्छे होते जाएंगे हमें इसको perfect बनाने के कोशिश करते जाना होगा ओ भाई परफेक्ट फाइनली भाई मैंने इस वाली trick को भी काफी अच्छे से सीख लिया होगा ओ भाई परफेक्ट यार तो हमने अभी तक चार slinky spring की trick सीख लिया और इस पार नेक्स पार्ट में चार और slinky tricks आने वाली है जो के काफी धमाकेदार होने वाली है आई होप आपको इन चारो tricks को सीखने में काफी मजा आया होगा मुझे तो बहुत आया यार अभी तक तो आपने like करी दिया होगा पस subscribe करना भूल गया है पता है न कूल कूल tricks सीखने को मिलती है ओके बाई